Welcome to telly express. Well दोस्तों, Deboshmita रॉय को मिलने वाले हैं सबसे बड़े तीन international projects. जी हाँ, Deboshmita की किस्मत चमकने वाली है, क्योंकि Indian idol सीज़न ख़त्म होने से पहले पहले वो अपना पहला प्रोजेक्ट पूरा करेंगी और Indian idol ख़त्म होने के बाद तो Deboshmita के आगे projects की लाइन लगी हुई है। हर कोई चाह रहा है बड़े से बड़ा प्रोड्यूसर कि Deboshmita उनके लिए काम करे। लेकिन दोस्तों, इन सब में सबसे बड़े तीन international projects जिसमें पार्ट लेने वाली हैं Deboshmita, उनके बारे में हम आपको हमारे आज के इस खास वीडियो में विस्तार पूर्वक बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, Indian idol 13 की बेहतरीन और मोस्ट पॉपुलर कॉन्टेस्टेंट है Deboshmita रॉय। ऐसे में Deboshmita रॉय की कलाकारी और उनकी आवाज़ के दीवाने पूरी दुनिया में हैं। दौरान सबसे पहला और सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो Deboshmita को मिलने वाला है वो 26 जनवरी और 30 जनवरी के बीच है। जी हाँ, 26 जनवरी को सबसे पहले वो international गेस्ट के आगे देश की राजधानी दिल्ली में एक बहुत ही धमाकेदार परफॉर्मेंस देने वाली है। तो वही खबर है कि 30 जनवरी को भी Deboshmita भारत के पेट्रियाटिक सॉन्ग्स को international प्लेटफॉर्म पर जाकर गाने वाली है। वेल, इन्हीं के साथ साथ जो बाकी के दो projects Deboshmita करेंगी, उनमें से एक प्रोजेक्ट का नाम है international film festival. जी हाँ, जिसमें कई सारे इंडिया के कलाकार पहुंचते हैं और उनमें से एक Deboshmita होने वाली है, जिसकी सबसे बड़ी वजह है Deboshmita की पूरी दुनिया में हो रही चर्चा और पॉपुलैरिटी। Deboshmita international platform पर इंडिया के ट्रेडिशनल कल्चरल सॉन्ग्स को परफॉर्म करने वाली हैं, जिनमें से बंगाली सॉन्ग्स सबसे ऊपर रहेंगे। दोस्तों, तीसरा और सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है Deboshmita का सलमान खान के साथ जाने वाला दबंग का वर्ल्ड टूर, जिसमें Deboshmita कई सारी जगहों पर परफॉर्म करेंगी और इन दौरान आपको Deboshmita का एक बदला हुआ अवतार भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, किस तरह से करेंगे आप Deboshmita को कॉन्ग्रेचुलेट? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।